लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास। प्रेमाश्रम के चौदहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। राय साहब को नैनीताल आए हुए एक महीना हो गया है। एक सुरम्य झील के किनारे हरे भरे वृक्षों के कुंज में उनका बंगला स्थित है, जिसका एक हज़ार रुपया मासिक किराया देना पड़ता है। कई घोड़े हैं, कई मोटर गाड़ियाँ, बहुत से नौकर। यहाँ वो राजाओं की भांति शान से रहते हैं। कभी हिमराशियों की सैर, कभी शिकार, कभी झीलों में बजरों की बहार, कभी पोलो और गोल्फ, कभी सरोद और सितार, कभी पिकनिक और पार्टियाँ, नित्य नए जल से नए प्रमोद होते रहते हैं। राय साहब बड़ी उमंग के साथ इन विनोदों की बहार लूटते हैं। उनके बिना किसी महफिल, किसी जलसे का रंग नहीं जमता। वो सभी बारातों के दूल्हे हैं। व्यवस्थापक सभा की बैठकें नियमित समय पर हुआ करती हैं, पर मेंबरों के राग रंग देखकर ये अनुमान करना कठिन है कि वो आमोद को अधिक महत्व का विषय समझते हैं या व्यवस्थाओं के संपादन को। किंतु ज्ञानशंकर के हृदय की कली यहाँ भी न खिली। राय साहब ने उन्हें यहाँ के समाज से परिचित करा दिया। उन्हें नित्य दावतों और जलसों में अपने साथ ले जाते, अधिकारियों से उनके गुणों की प्रशंसा करते, यहाँ तक कि उन्हें लेडियों से भी इंट्रोड्यूस कराया। इससे ज़्यादा वो क्या कर सकते थे? इस भित्ति पर दीवार उठाना उनका काम था, पर उनकी दशा उस पौधे की सी थी जो प्रतिकूल परिस्थिति में जाकर माली के सुव्यवस्था करने पर भी दिनों दिन सूखता जाता है। ऐसा जान पड़ता था कि वो किसी गहन घाटी में रास्ता भूल गए हैं। रत्न जटित लेडियों के सामने वो शिष्टाचार के नियमों के ज्ञाता होने पर भी झेंपने लगते थे। राय साहब उन्हें प्रायः एकांत में सभ्य व्यवहार के उपदेश दिया करते, स्वयं नमूना बन उन्हें सिखाते। पुरुषों से क्यों कर बिना प्रयोजन ही मुस्कुराकर बातें करनी चाहिए, महिलाओं के रूप लावण्य की क्यों कर सराहना करनी चाहिए। किंतु अवसर पड़ने पर ज्ञानशंकर का मतिहरण हो जाता था। उन्हें आश्चर्य होता था कि राय साहब इस वृद्धावस्था में भी लेडियों के साथ कैसे घुल मिल जाते हैं, किस अंदाज से बातें करते हैं कि बनावट का ध्यान भी नहीं हो सकता। मानो इसी जलवायु में उनका पालन पोषण हुआ है। एक दिन वो झील के किनारे एक बेंच पर बैठे हुए थे। कई लेडियाँ एक बजरे पर जल क्रीड़ा कर रही थी। इन्हें पहचान कर उन्होंने इशारे से बुलाया और सैर करने की दावत दी। इस समय ज्ञानशंकर की मुखाकृति देखते ही बनती थी। उन्हें इंकार करने के शब्द न मिले। भय हुआ कि कहीं असभ्यता न समझी जाए। झेंपते हुए बजरे में जा बैठे, पर सूरत बिगड़ी हुई, खेद और गिलानी की सजीव मूर्ति। हृदय पर एक पहाड़ का बोझ रखा हुआ था। लेडियो ने उनकी ये दशा देखी तो आड़े हाथों लिया और इतनी फबतियाँ उड़ाई, इतना बनाया कि इस समय कोई ज्ञानशंकर को देखता तो न पहचान सकता था।
मालूम होता था कि आकृति ही बिगड़ गई है, मानो कोई बंदर का बच्चा नटखट लड़कों के हाथों पड़ गया हो। आंखों में आंसू भरे एक कोने में दुब के सिमटे बैठे हुए अपने दुर्भाग्य को रो रहे थे। बारे किसी तरह इस विपत्ति से मुक्ति हुई, जान में जान आई। कान पकड़े कि फिर लेडियों के निकट न जाऊंगा। शनै शनै ज्ञानशंकर को इन खेल तमाशों से अरुचि होने लगी। अंगूर खट्टे हो गए। ईर्ष्या जो अपनी क्षुद्रताओं की स्वीकृति हुई है, हृदय का कांटा बन गई। रात दिन इसकी टीस रहने लगी। उच्चाकांक्षाएं उन्हें पर्वत के पादस्थल तक ले गईं, लेकिन ऊपर न ले जा सकीं। वहीं हिम्मत हार कर बैठ गए और उस धुन के पूरे साहसी पुरुष की निंदा करने लगे जो गिरते पड़ते ऊपर चढ़ते जाते थे। ये क्या पागलपन है। लोग खामोखा अंग्रेजियत के पीछे लठ लिए फिरते हैं। थोड़ी सी ख्याति और सत्ता के लिए इतना झंझट और इतने रंग रोगन पर भी असलियत का कहीं पता नहीं। सब के सब बहुरूपिये मालूम होते हैं। अंग्रेज लोग इनके मुंह पर चाहे ना हंसें, पर मित्र मंडली में सब इन पर तालियां बजाते होंगे। और तो और लोग लेडियों के साथ नाचने पर भी मरते हैं। कैसी निर्लज्जता है, कैसी बेहयाई, जाति के नाम पर धब्बा लगाने वाली। राय साहब भी विचित्र जीव हैं। इस अवस्था में आपको भी नाचने की धुन है। ऐसा मालूम होता है मानो उच्छृंखलता सदेह होकर दूसरों का मुंह चढ़ा रही है। डॉक्टर चंद्रशेखर कहने को तो दर्शन के ज्ञाता हैं, पुरुष और प्रकृति जैसे गहन विषयों पर लच्छेदार वक्तृताएं देते हैं, लेकिन नाचने लगते हैं तो सारा पांडित्य धूल में मिल जाता है। वो जो राजा साहब हैं इंद्र कुमार सिंह, मटके की भांति तोंद निकली हुई है, लेकिन आप भी अपना नृत्य कौशल दिखाने पर उधार खाए हुए हैं। और तुर्रा ये कि सब के सब जाति के सेवक और देश के भक्त बनते हैं। जिसे देखिए भारत की दुर्दशा पर आंसू बहाता नजर आता है। ये लोग विलासमय होटलों में शराब और लेमोनेड पीते हुए देश की दरिद्रता और अधोगति का रोना रोते हैं। ये भी फैशन में दाखिल हो गया है। इस भांति ज्ञानशंकर की ईर्ष्या देशानुराग के रूप में प्रकट हुई। असफल लेखक समालोचक बन बैठा। अपनी असमर्थता ने साम्यवादी बना दिया। ये सभी रंगे हुए सियार हैं, लुटेरों का जत्था है। किसी को खबर नहीं कि गरीबों पर क्या बीत रही है। किसी के हृदय में दया नहीं। कोई राजा है, कोई ताल्लुकेदार, कोई महाजन, सभी गरीब का खून चूसते हैं। गरीबों के झोंपड़ों में सेंध मारते हैं और यहां आकर देश की अवनति का पचड़ा गाते हैं। भला यही है कि अधिकारी वर्ग इन महानुभावों को मुंह नहीं लगाते। कहीं वो इनकी बातों में आ जाएं और देश का भाग्य इनके हाथों में दे दें तो जाति का कहीं नाम निशान भी न रहे। ये सब दिन दहाड़े लूट खाएं। कोई इन भले मानुसों से पूछे, आप जो यहां लाखों रुपए सैर सपाटे में उड़ा रहे हैं, उससे जाति को क्या लाभ हो रहा है? यही धन यदि जाति पर अर्पण करते तो जाति तुम्हें धन्यवाद देती और तुम्हें पूछती, नहीं तो उसे खबर भी नहीं कि तुम कौन हो और क्या करते हो।
उनके लिए तुम्हारा होना ना होना दोनों बराबर हैं। प्रार्थी को इस बात से संतोष नहीं होता कि तुम दूसरों से सिफारिश करके उसे कुछ दिला दोगे। उसे संतोष होगा जब तुम स्वयं अपने पास से थोड़ा सा निकालकर उसे दे दो। ये द्रोहात्मक विचार ज्ञानशंकर के चित्त को मथने लगे। वाणी उन्हें प्रकट करने के लिए व्याकुल होने लगी। एक दिन वो डॉक्टर चंद्रशेखर से उलझ पड़े। इसी प्रकार एक दिन राजा इंद्रकुमार से विवाद कर बैठे और मिस्टर हरिदास बैरिस्टर से तो एक दिन हाथापाई की नौबत आ गई। परिणाम ये हुआ कि लोगों ने ज्ञानशंकर का बहिष्कार करना शुरू किया। यहाँ तक कि राय साहब के बंगले पर आना भी छोड़ दिया। किंतु जब ज्ञानशंकर ने अपने विचारों को एक प्रसिद्ध अंग्रेजी पत्रिका में प्रकाशित कराया तो सारे नैनीताल में हलचल मच गई, जिसके मस्तिष्क में ऐसे उत्कृष्ट भाव प्रकट हो सकते थे, उसे झक्की या बक्की समझना असंभव था। शैली ऐसी सजीव, चुटकियाँ ऐसी तीव्र, व्यंग ऐसे मीठे और उक्तियाँ ऐसी मार्मिक थी कि लोगों को उसकी चोटों में भी आनंद आता था। नैनीताल समाज का एक वृहत चित्र था। चित्रकार ने प्रत्येक चित्र के मुख पर उसका व्यक्तित्व ऐसी कुशलता से अंकित कर दिया था कि लोग मन ही मन कटकर रह जाते थे। लेख में ऐसे कटाक्ष थे कि उसके कितने ही वाक्य लोगों की जबान पर चढ़ गए। ज्ञानशंकर को शंका थी कि कहीं ये लेख छपते ही समस्त नैनीताल उनके सिर हो जाएगा, किंतु ये शंका निस्सार सिद्ध हुई। जहाँ लोग उनका निरादर और अपमान करते थे, वहाँ अब उनका आदर और मान करने लगे। एक एक करके लोगों ने उनके पास आकर अपने अभिनय की क्षमा मांगी। सब के सब एक दूसरे पर की गई चोटों का आनंद उठाते थे। डॉक्टर चंद्रशेखर और राजा इंद्रकुमार में बड़ी घनिष्ठता थी, किंतु राजा साहब पर दो मुहे सांप की फपती डॉक्टर महोदय को लोटपोट कर देती थी। राजा साहब भी डॉक्टर महाशय की प्रौढ़ा से उपमा पर मुग्ध हो जाते थे। उनकी घनिष्ठता इस द्वेषमय आनंद में बाधक न होती थी। ये चोटें और चुटकियाँ सर्वथा निष्फल न हुईं। सैर तमाशों में लोगों का उत्साह कुछ कम हो गया। अगर अंतःकरण से नहीं तो केवल ज्ञानशंकर को खुश करने के लिए लोग उनसे सार्वजनिक प्रस्तावों में सम्मति लेने लगे। ज्ञानशंकर का साहस और बढ़ा। वो खुल्लम खुल्ला लोगों को फटकारें सुनाने लगे। निंदक से उपदेशक बन बैठे। उनमें आत्मगौरव का भाव उदय हो गया। अनुभव हुआ कि इन बड़े बड़े उपाधिधारियों और अधिकारियों पर कितनी सुगमता से प्रभुत्व जमाया जा सकता है। केवल एक लेख ने उनकी धाक बिठा दी। सेवा और दया के जो पवित्र भाव उन्होंने चित्रित किए थे, उनका स्वयं उनकी आत्मा पर भी असर हुआ। पर शोक इस अवस्था का शीघ्र ही अंत हो गया। कुआर का आरंभ होते ही नैनीताल से डेरे कूच होने लगे और आधे कुआर तक सब बस्ती उजाड़ हो गई। ज्ञानशंकर फिर उसी कुटिल स्वार्थ की उपासना करने लगे।
उनका हृदय दिनों दिन कृपण होने लगा। नैनीताल में भी वो मन ही मन राय साहब की फिजूल खर्चियों पर कुड़बुड़ाया करते थे। लखनऊ आकर उनकी संकीर्णता शब्दों में व्यक्त होने लगी। जुलाहे का क्रोध दाढ़ी पर उतरता। कभी मुख्तार से, कभी मुहर्रिर से, कभी नौकरों से उलझ पड़ते। तुम लोग रियासत लूटने पर तुले हुए हो, जैसे मालिक वैसे नौकर। सभी की आंखों में सरसों फूली हुई है। मुफ्त का माल उड़ाते क्या लगता है? जब पसीना मारकर कमाते तो खर्च करते अखर होती। राय साहब रामलीला सभा के प्रधान थे। इस अवसर पर हजारों रुपए खर्च करते, नौकरों को नई नई वर्दियां मिलती, रईसों की दावत की जाती, राजगद्दी के दिन ब्रह्म भोज किया जाता। ज्ञानशंकर ये धन का अपव्यय देखकर जलते रहते थे। दीप मालिका के उत्सव की तैयारियां देखकर वो ऐसे हताश हुए कि एक सप्ताह के लिए इलाके की सैर करने चले गए। दिसंबर का महीना था और क्रिसमस के दिन राय साहब अंग्रेज अधिकारियों को डालियां देने की तैयारियों में तल्लीन हो रहे थे। ज्ञानशंकर उन्हें डालियां सजाते देखकर इस तरह मुंह बनाते मानो वो कोई महाघृणित काम कर रहे हैं। कभी कभी दबी जबान से उनकी चुटकी भी ले लेते, उन्हें छेड़कर तर्क वितर्क करना चाहते। राय साहब पर इन भावों का जरा भी असर न होता। वो ज्ञानशंकर की मनोवृत्तियों से परिचित जान पड़ते थे। शायद उन्हें जलाने के लिए ही वो इस समय इतने उत्साहशील हो गए थे। ये चिंता ज्ञानशंकर की नींद हराम करने के लिए काफी थी। उस पर जब उन्हें विश्वस्त सूत्रों से मालूम हुआ कि राय साहब पर कई लाख का कर्ज है तो वो नैराश्य से विह्वल हो गए। एक उद्विग्न दशा में विद्या के पास आकर बोले, मालूम होता है ये मरते दम तक कौड़ी कफन को न छोड़ेंगे। मैं आज ही इस विषय में इनसे साफ साफ बातें करूंगा और कह दूंगा कि यदि आप अपना हाथ न रोकेंगे तो मुझसे भी जो कुछ बन पड़ेगा कर डालूंगा। विद्या, उनकी जायदाद है, तुम्हें रोक टोक करने का क्या अधिकार है? कितना ही उड़ाएंगे तब भी हमारे खाने भर को बचा ही रहेगा। भाग्य में जितना बदा है उससे अधिक थोड़े ही मिलेगा। ज्ञान, भाग्य के भरोसे बैठकर अपनी तबाही तो नहीं देखी जाती। विद्या, भैया जीते होते तब? ज्ञान, तब दूसरी बात थी। मेरा इस जायदाद से कोई संबंध न रहता, मुझको उसके बनने बिगड़ने की चिंता न रहती। किसी चीज पर अपनेपन की छाप लगते ही हमारा उससे आत्मिक संबंध हो जाता है। किंतु हा दुर्देव, ज्ञानशंकर की विषाद चिंताओं का यहीं तक अंत न था। अभी तक उनकी स्थिति एक आक्रमणकारी सेना की सी थी। अपने घर का कोई खटका न था। अब दुर्भाग्य ने उनके घर पर छापा मारा। उनकी स्थिति रक्षाकारिणी सेना की सी हो गई। उनके बड़े भाई प्रेमशंकर कई वर्ष से लापता थे। ज्ञानशंकर को निश्चय हो गया था कि वो अब इस संसार में नहीं है। फाल्गुन का महीना था। अनायास प्रेमशंकर का एक पत्र अमेरिका से आ पहुंचा कि मैं पहली अप्रैल को बनारस पहुंच जाऊंगा।
ये पत्र पाकर पहले तो ज्ञानशंकर प्रमोल्लास में मग्न हो गए। इतने दिनों के वियोग के बाद भाई के मिलने की आशा ने चित्त गदगद कर दिया। पत्र लिए हुए विद्या के पास आकर ये शुभ समाचार सुनाया। विद्या बोली, धन्य भाग, भाभी जी की मनोकामना ईश्वर ने पूरी कर दी। इतने दिनों कहाँ थे? ज्ञान, वहीं अमेरिका में कृषि शास्त्र का अभ्यास करते रहे। दो साल तक एक कृषिशाला में काम भी किया है। विद्या तो आज अभी पच्चीस तारीख है, हम लोग कल परसों तक यहाँ से चल दें। ज्ञानशंकर ने केवल इतना कहा, हाँ, और क्या, और बाहर चले गए। उनकी प्रफुल्लता एक ही क्षण में लुप्त हो गई और नई चिंताएँ आँखों के सामने फिरने लगीं। जैसे कोई जीर्ण रोगी किसी उत्तेजक औषधि के असर से एक क्षण के लिए चैतन्य होकर फिर जीर्ण अवस्था में विलीन हो जाता है। उन्होंने अब तक जो मंसूबे बांधे थे, जीवन का जो मार्ग स्थिर किया था, उसमें अपने सिवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए जगह न रखी थी। वो सब कुछ अपने लिए चाहते थे। अब इन व्यवस्थाओं में दो परिवारों का निर्वाह होना कठिन था। लखनपुर के दो हिस्से करने पड़ेंगे। ज्यों ज्यों वो इस विषय पर विचार करते थे, समस्या और भी जटिल होती जाती थी, चिंताएँ और भी विषम होती जाती थीं। यहाँ तक कि शाम होते होते उन्हें अपनी अवस्था असह्य प्रतीत होने लगी। वे अपने कमरे में उदास बैठे हुए थे कि राय साहब आकर बोले, तुमने अभी कपड़े भी ना पहने, क्या सैर करने न चलोगे? ज्ञान, जी नहीं, आज जी नहीं चाहता। राय, केसर बाग में आज बैंड होगा, हवा कितनी प्यारी है। ज्ञान, मुझे आज क्षमा कीजिए। राय, अच्छी बात है, मैं भी न जाऊँगा। आजकल कोई लेख लिख रहे हो या नहीं? ज्ञान, जी नहीं, इधर तो कुछ नहीं लिखा। राय तो अब कुछ लिखो, विषय और सामग्री मैं देता हूँ। सिपाही की तलवार में मोर्चा न लगना चाहिए। पहला लेख तो इस साल के बजट पर लिख दो और दूसरा गायत्री पर। ज्ञान, मैंने तो आजकल कोई बजट संबंधी लेख आद्योपांत पढ़ा तक नहीं, उस पर कलम क्यों कर उठाऊं? राय, अजी तो उसमें करना ही क्या है? बजट को कौन पढ़ता है और कौन समझता है? आप केवल शिक्षा के लिए धन की आवश्यकता दिखाइए और शिक्षा के महत्व का थोड़ा सा उल्लेख कीजिए। स्वास्थ्य रक्षा के लिए और धन मांगिए और उसके मोटे मोटे नियमों पर दो चार टिप्पणियाँ कर दीजिए। पुलिस के व्यय में वृद्धि अवश्य ही हुई होगी, मानी हुई बात है। आप उसमें कमी पर ज़ोर दीजिए और नई नहरें निकालने की आवश्यकता दिखाकर लेख समाप्त कर दीजिए। बस अच्छी खासी बजट समालोचना हो गई। लेकिन ये बातें ऐसे विनम्र शब्दों में लिखिए और अर्थ सचिव की योग्यता की और कार्यपटुता की ऐसी प्रशंसा कीजिए कि वो बुलबुल हो जाएँ और समझें कि मैंने उसके मंतव्यों पर खूब विचार किया है। शैली तो आपकी सजीव है ही, इतना यत्न और कीजिएगा कि एक एक शब्द से मेरी बहुज्ञता और पांडित्य टपके। इतना बहुत है। हमारा कोई प्रस्ताव माना तो जाएगा नहीं, फिर बजट के लेखों को पढ़ना और उस पर विचार करना व्यर्थ है।
ज्ञान, और गायत्री देवी के विषय में क्या लिखना होगा? राय, बस एक संक्षिप्त सा जीवन वृत्तांत हो। कुछ मेरे कुल का, कुछ उसके कुल का हाल लिखिए, उसकी शिक्षा का ज़िक्र कीजिए, फिर उसके पति की मृत्यु का वर्णन करने के बाद उसके सुप्रबंध और प्रजारंजन का जरा बढ़ाकर विस्तार के साथ उल्लेख कीजिए। गत तीन वर्षों में विविध कामों में उसने जितने चंदे दिए हैं और अपने असामियों की सुदशा के लिए जो व्यवस्थाएँ की हैं, उनके नोट मेरे पास मौजूद हैं। उससे आपको बहुत मदद मिलेगी। उस ढांचे को सजीव और सुंदर बनाना आपका काम है। अंत में लिखिएगा कि ऐसी सुयोग्य और विदुषी महिला का अब तक किसी पद से सम्मानित न होना शासनकर्ताओं की गुणग्राहकता का परिचय नहीं देता है। सरकार का कर्तव्य है कि उन्हें किसी उचित उपाधि से विभूषित करके सत्कार्यों में प्रोत्साहित करें। लेकिन जो कुछ लिखिए, जल्द लिखिए, विलंब से काम बिगड़ जाएगा। ज्ञान, बजट की समालोचना तो मैं कल तक लिख दूँगा, लेकिन दूसरे लेख में अधिक समय लगेगा। मेरे बड़े भाई जो बहुत दिनों से गायब थे, पहली तारीख को घर आ रहे हैं। उनके आने से पहले हमें वहाँ पहुँच जाना चाहिए। राय, वो तो अमेरिका चले गए थे? ज्ञान, जी हाँ, वहीं से पत्र लिखा है। राय, कैसे आदमी है? ज्ञान, इस विषय में क्या कह सकता हूँ? आने पर मालूम होगा कि उनके स्वभाव में क्या परिवर्तन हुआ है। यह तो बहुत शांत प्रकृति और विचारशील थे। राय, लेकिन आप जानते हैं, अमेरिका की जलवायु बंधु प्रेम के भाव की पोषक नहीं है। व्यक्तिगत स्वार्थ वहाँ के जीवन का मूल तत्व है और आपके भाई साहब पर उसका असर ज़रूर ही पड़ा होगा। ज्ञान, देखना चाहिए, मैं अपनी तरफ़ से तो उन्हें शिकायत का मौका न दूँगा। राय, आप दें या न दें, वो स्वयं ढूंढ निकालेंगे। संभव है मेरी शंका निर्मूल हो। मेरी हार्दिक इच्छा है कि निर्मूल हो, पर मेरा अनुभव है कि विदेश में बहुत दिनों तक रहने से प्रेम का बंधन शिथिल हो जाता है। ज्ञानशंकर अब अपने मनोभावों को छिपा न सके, खुलकर बोले, मुझे भी यही भय है। जब छह साल से उन्होंने घर पर एक पत्र तक नहीं लिखा तो विदित ही है कि उनमें आत्मीयता का आधिक्य नहीं है। आप मेरे पिता तुल्य हैं, आपसे पर्दा क्या? इनके आने से मेरे सारे मंसूबे मिट्टी में मिल गए। मैं समझा था चचा साहब से अलग होकर दो चार वर्षों में मेरी दशा सुधर जाएगी। मैंने ही चचा साहब को अलग होने पर मजबूर किया। जायदाद की बांट भी अपनी इच्छा के अनुसार की, जिसके लिए चचा साहब की संतान मुझे सदैव कोसती रहेगी। किंतु सब किया कराया बेकार गया। राय साहब, कहीं उन्होंने गत वर्षों के मुनाफे का दावा कर दिया तो आप बड़ी मुश्किल में फंस जाएँगे। इस विषय में वकीलों की सम्मति लिए बिना आप कुछ न कीजिएगा।
इस भांति ज्ञानशंकर की शंकाओं को उत्तेजित करने में राय साहब का आशय क्या था, इसको समझना कठिन है। शायद ये उनके हृदयगत भावों की थाह लेना चाहते थे, अथवा उनकी क्षुद्रता और स्वार्थपरता का तमाशा देखने का विचार था। वो तो एक चिंगारी दिखाकर हवा खाने चल दिए। बेचारे ज्ञानशंकर अग्निदाह में जलने लगे। उन्हें इस समय नाना प्रकार की शंकाएँ हो रही थीं। उनका वो तत्क्षण समाधान करना चाहते थे। क्या भाई साहब गत वर्षों के मुनाफे का दावा कर सकते हैं? यदि वो ऐसा करें तो मेरे लिए भी निकास का कोई उपाय है या नहीं? क्या राय साहब को अधिकार है कि वो रियासत पर ऋणों का बोझ लादते जाए? उनकी फजूल खर्ची को रोकने की कोई कानूनी तदबीर हो सकती है या नहीं? इन प्रश्नों से ज्ञानशंकर के चित्त में घोर अशांति हो रही थी। उनकी मानसिक वृत्तियाँ जल रही थीं। वो उठकर राय साहब के पुस्तकालय में गए और एक कानून की किताब निकालकर देखने लगे। इस किताब से शंका निवृत्त न हुई। दूसरी किताब निकाली। यहाँ तक कि थोड़ी देर में मेज पर किताबों का ढेर लग गया। कभी इस पोथी के पन्ने उलटते, कभी उस पोथी के। किंतु किसी प्रश्न का संतोषप्रद उत्तर न मिला। हताश होकर वे इधर उधर ताकने लगे। घड़ी पर निगाह पड़ी, दस बजना चाहते थे। किताबें समेट कर रख दी। भोजन किया, लेटे, किंतु नींद कहाँ? चित्त की चंचलता निद्रा की बाधक है। अब तक वो स्वयं अपने जीवन सागर के रक्षा तट थे। उनकी सारी आकांक्षाएँ इसी तट पर विश्राम किया करती थी। प्रेमशंकर ने आकर इस तट रक्षा को विध्वंस कर दिया था और उन नौकाओं को डवाडोल। भैया क्यों कर काबू में आएँगे? खुशामद से? कठिन है वो एक ही घाघ है। नम्रता और विनय से? असंभव। नम्रता का जवाब सद्व्यवहार हो सकता है, स्वार्थ त्याग नहीं। फिर क्या कलह और अपवाद से? कदापि नहीं। इससे मेरा पक्ष और भी निर्बल हो जाएगा। इस प्रकार भटकते भटकते सहसा ज्ञानशंकर को एक मार्ग दीख पड़ा और वो हर्षोन्मत्त होकर उछल पड़े। वाह, मैं भी कितना मंद बुद्धि हूँ। बिरादरी इन महाशय को घर में पैर तो रखने देगी नहीं, ये बेचारे मुझसे क्या छेड़छाड़ करेंगे। आश्चर्य है, अब तक ये छोटी सी बात भी मेरे ध्यान में न आई। राय साहब को भी न सूझी। बनारस आते ही लाला पर चारों ओर से बौछारें पड़ने लगेंगी। उनके वहाँ पैर भी न जमने पाएँगे। प्रकट में मैं उनसे भ्रातृवत व्यवहार करता रहूँगा। बिरादरी की संकीर्णता और न्याय पर आँसू बहाऊँगा, लेकिन परोक्ष में उनकी कील घुमाता रहूँगा। महीने दो महीने में आप ही भाग खड़े होंगे। शायद श्रद्धा भी उनसे खिंच जाए, उसे कुछ उत्तेजित करना पड़ेगा। धार्मिक प्रवृत्ति की स्त्री है, लोकमत का असर उस पर अवश्य पड़ेगा। बस मेरा मैदान साफ़ है। इन महाशय से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। अब मैं निर्भय होकर भ्रातृस्नेह का आचरण कर सकता हूँ।
इस विचार से ज्ञानशंकर इतने उत्फुल्ल हुए कि जी चाहा चलकर विद्या को जगाऊं, पर जब्त से काम लिया। इस चिंता सागर से निकलकर अब उन्हें शंका होने लगी कि गायत्री की अप्रसन्नता भी मेरा भ्रम है। मैं स्त्रियों के मनोभावों से सर्वथा अपरिचित हूँ। संभव है मैंने उतावलापन किया हो, पर यह कोई ऐसा अपराध न था कि गायत्री उसे क्षमा न करती। मेरे दुस्साहस पर अप्रसन्न होना उसके लिए स्वाभाविक बात थी। कोई गौरवशाली रमणी इतनी सहज रीत से वशीभूत नहीं हो सकती। अपनी सतीत्व रक्षा का विचार स्वभावतः उसकी प्रेम वासना को दबा देता है। ऐसा न हो तो भी वो अपनी उदासीनता और अनिच्छा प्रकट करने के लिए कठोरता का स्वांग भरना आवश्यक समझती है। शायद इससे उसका अभिप्राय प्रेम परीक्षा होता है। वो एक अमूल्य वस्तु है और अपनी दर गिराना नहीं चाहती। मैं अपनी असफलता से ऐसा दबा कि फिर सिर उठाने की हिम्मत ही न पड़ी। वो यहाँ कई दिन रही, मुझे जाकर उससे क्षमा मांगनी चाहिए थी। वो क्रुद्ध होती तो शायद मुझे झिड़क देती। वो स्वयं निर्दोष बनना चाहती थी और सारा दोष मेरे सिर रखती। मुझे ये वाक प्रहार सहना चाहिए था और थोड़े दिनों में मैं उसके हृदय का स्वामी होता। ये तो मुझसे हुआ नहीं, उल्टे आप ही रूठ बैठा, स्वयं उससे आँखें चुराने लगा। उसने अपने मन में मुझे बोधा, साहसीन, निराबुद्धू समझा होगा। खैर, अब कसर पूरी हुई जाती है। ये मानो अंतः प्रेरणा है। इस जीवन चरित्र के निकलते ही उसकी अवज्ञा और अभिमान का अंत हो जाएगा। मान प्रतिष्ठा पर जान देती है। राय साहब स्वयं स्त्री के भेष में अवतरित हुए हैं। उसकी ये आकांक्षा पूरी हुई तो फूली न समाएगी और जो कहीं रानी की पदवी मिल गई तो वो मेरा पानी भरेगी। भैया के झमेले से छुट्टी पाऊँ तो ये खेल शुरू करूँ। मालूम नहीं अपने पत्रों में कुछ मेरा कुशल समाचार भी पूछती है या नहीं। चलो विद्या से पूछूँ, अब कि वो इस प्रबल इच्छा को न रोक सके। विद्या बगल के कमरे में सोती थी, जाकर उसे जगाया। वो चौंक कर उठ बैठी और बोली, क्या है, अभी तक सोए नहीं? ज्ञान, आज नींद ही नहीं आती, बातें करने को जी चाहता है। राय साहब शायद अभी तक नहीं आए। विद्या, वो बारह बजे के पहले कभी आते हैं कि आज ही आ जाएँगे? कभी कभी एक दो बज जाते हैं। ज्ञान, मुझे जरा सी झपकी आ गई थी, क्या देखता हूँ कि गायत्री सामने खड़ी है, फूट फूट कर रो रही है, आँखें खुल गईं, तब से करवटें बदल रहा हूँ। उनकी चिट्ठियाँ तो तुम्हारे पास आती हैं ना? विद्या, हाँ, सप्ताह में एक चिट्ठी जरूर आती है, बल्कि मैं जवाब देने में पिछड़ जाती हूँ। ज्ञान, कभी कुछ मेरा हालचाल भी पूछती है? विद्या, वाह, ऐसा कोई पत्र नहीं जिसमें तुम्हारी क्षेम कुशल न पूछती हूँ। ज्ञान, बुलाती तो एक बार उनसे जाकर मिल आता। विद्या, तुम जाओ तो वो तुम्हारी पूजा करें, तुमसे उन्हें बड़ा प्रेम है। ज्ञानशंकर को अब भी नींद नहीं आई, किंतु सुख स्वप्न देख रहे थे।
अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, प्रेमाश्रम के चौदहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।